हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप हमेशा के जैसे स्वस्थ, मस्त एंड अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो ये story लेकर आई हूँ, बिल्कुल न्यू story है। story पूरा देखिएगा, स्किप कर करके बिल्कुल भी नहीं देखिएगा। आज ये story एक हस्बैंड वाइफ की है, जो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे एक दूसरे से। और एक दिन सडनली दोनों में झगड़ा हो गया, जो हमेशा होता है, हर हस्बैंड वाइफ में झगड़ा होता है। जहाँ बहुत ज़्यादा प्यार रहता है वहाँ पे झगड़ा तो होना स्वाभाविक है। हम लोग भाई बहन में भी झगड़ा होता है, हस्बैंड वाइफ सभी में होता है। उसी तरह कॉमन सा बात से झगड़ा हो गया। उनका एक बेटा था दस साल का, वो स्कूल गया हुआ था। दोनों हस्बैंड वाइफ में झगड़ा हुआ, हस्बैंड की छुट्टी थी। वाइफ को इतना ज़्यादा गुस्सा आया फ्रेंड्स कि वो बोली मैं जा रही हूँ मायके, मैं यहाँ नहीं रहूँगी। तो हस्बैंड तब तक चला गया, सामने का एक दुकान शॉप था, वहाँ चला गया। वहाँ गया, सोचा कि चाय पानी यहीं से पी लूँगा, घर पे मैं नहीं पीऊँगा। उसकी वाइफ फिर चली गई वहाँ से। अब हस्बैंड जब वापस आया तो देखा कि घर पूरा खाली पड़ा हुआ है, घर भी खुला हुआ है और मेरी वाइफ ने घर बंद भी नहीं किया। और वो बोल कर गई थी कि मैं मायके जा रही हूँ। तो फिर वो गुस्सा से बोला कि चलो एक दो हफ्ते दस दिन तक मायके में रहेगी मम्मी के पास, तो उसका दिमाग थोड़ा ठीक हो जाएगा, तब तक ठीक हो गया। बे, बेटा भी उसका स्कूल से आया, बेटे को खाना वगैरह वो दे दिया, माँ बाप बेटे दोनों रहने लगे। तीन चार दिन बीत गए तो उसने सडनली सोचा कि चलो फ़ोन करते हैं। बेटा ने अपनी मम्मी को ढूंढ रहा था तो वो नानी माँ को फ़ोन किया तो नानी माँ ने बोला यहाँ तो वो बिल्कुल भी नहीं आई है, यहाँ तो आई ही नहीं है। अब उनका बेटा काफ़ी ज़्यादा घबरा गया क्योंकि उनकी मम्मी वहाँ तो थी ही नहीं। तो फिर पापा को बोला तो पापा तो बच्चों को मतलब बेटा तो थोड़ा बड़ा था, दस बारह साल का था, तो वो संभाल रहे थे। तो अपने दोस्तों को फ़ोन किए और सडनली चार पाँच दिन से वो जो लड़का था, मतलब हस्बैंड था, हस्बैंड का नाम राहुल था, तो राहुल को सपने आते थे। पता नहीं उसको लगता था कि दो आदमी खड़ा है, एक मैं हूँ और मेरे सामने कोई खड़ा है, कोई खड़ा है, ऐसे कुछ आता था। तो वो फिर भूल जाता था, बोलता था कि पता नहीं ये कौन है, मुझे कोई, मुझे ऐसा क्यों सपना आता है, राहुल ने बोला। तो ऐसे ही फिर काम में लग गया क्योंकि ऑफिस काफ़ी ज़्यादा बिजी, बैंक में जॉब करता था तो काफ़ी ज़्यादा बिजी हो जाता है जॉब, तो इसके लिए फिर राहुल काम में लग गया। तो अब सासू माँ को फ़ोन किया तो बोले नहीं मेरी बेटी तो यहाँ पे नहीं आई है। अब तो राहुल को ज़्यादा चिंता होने लगी, अपने दोस्तों के पास गया, दोस्तों से पूछा कि क्या आई है यहाँ पे मेरी वाइफ, तो उसके दोस्त लोग भी बोले कि नहीं नहीं यहाँ नहीं आई है। सडनली उसको ख्याल आया कि मेरी छोटी साली रहती है, उसके घर वो चली गई होगी। फिर वो थोड़ा एक दो महीने मतलब रहने दो, जाने दो, क्योंकि वो तो जाएगी तो अभी मुझे फ़ोन नहीं करेगी। सडनली वो एक रात सोया हुआ था, वो जब उसको प्यास लगा राहुल को, जैसे ही राहुल लिविंग रूम में गया वैसे ही उसको दिखा कि कोई सरकटा आदमी खड़ा है वहाँ पे।
राहुल तो इतना ज़्यादा डर गया और वो बिल्कुल ज़्यादा घबरा गया। घबराने के साथ वो जैसे ही ऊपर जाने लगा तो उसके पीठ में ज़ोर से दर्द होने लगी और ऐसा लगा कि उसके पीठ पे कोई बहुत मतलब बैठ गया है आके, सर के मतलब पीठ पे, कंधों पे बैठा हुआ है। परछाई में तो दिख ही रही थी कि राहुल के कंधे पे कोई चिपक चिपक के बैठा हुआ है, बट राहुल को ऐसा कुछ समझ में नहीं आया। उसको सडनली ऐसा लगा पानी पी लिया, सडनली ऐसा लगा कि कोई होगा या मेरा कुछ भ्रम होगा जो सरकटा आदमी मुझे दिखा। पता नहीं वो आदमी था क्या था मुझे नहीं पता, मगर सरकटा हुआ आदमी क्यों मुझे दिखा, राहुल ने सोचा। फ्रेंड्स, अब ये जो राहुल है ना, उसको कंधे पे दर्द हो रही थी, वो जाके सो गया बिस्तर पे। बिस्तर पे सोया, सडनली मॉर्निंग में उठा, मॉर्निंग में उठा, ब्रश वगैरह किया और बेटा सोया हुआ था क्योंकि वो संडे का दिन था। तो राहुल सडनली ब्रश व्रश करके जैसे ही वो आईना में देखा अपने चेहरे को, तो उसका चेहरा बिल्कुल कटा पटा जला झुलसा हुआ आईना में दिख रहा था। बट उसने अपने हाथों से छुआ वगैरह तो उसमें कुछ भी उसको महसूस नहीं हो रहा था। उसका बेटा उठा, हेलो डैडी गुड मॉर्निंग ये सब बोला। बोला बेटा मेरा चेहरा कैसा दिख रहा है? तो बोला नहीं डैडी जैसे पहले थे वैसे ही दिख रहे हो, बट थोड़े कमज़ोर बहुत ज़्यादा दिख रहे हो, बहुत सूखे सूखे दिख रहे हो। उसके बेटा ने उसको बोला। तो बोला हाँ मुझे कंधों में भी बहुत दर्द हो रहा है, मुझे लग रहा है कि मेरा कंधा बहुत ज़्यादा भारी हो गया है, मैं मोटा हो गया हूँ क्या? अपने बेटे से पूछा राहुल ने। तो उसका बेटा बोला नहीं डैडी आप मोटे तो नहीं हुए हैं। तो बस अब ऐसे ही करके वो जा रहा था। सडनली उसके फ्रेंड भी बोल रहे कि तुम काफ़ी ज़्यादा दुबले हो गए, काफ़ी ज़्यादा दुबले हो गए, ऐसे क्यों दिख रहे हो मुझे। दो तीन फ्रेंड उसके घर पे आए हुए थे और फ्रेंड की वाइफ खाना लेकर आई थी क्योंकि ये माँ इसकी मम्मी नहीं थी, तो सोची कि चलो इसकी माँ नहीं है तो खाना लेकर आती हूँ। सडनली एक फ्रेंड ने बोला कि राहुल तू इतना झुक के क्यों चलता है, ऐसा लग रहा है ना कि तू अपने कंधे पे है ना कुछ लेकर बोझ चल रहा है या कुछ सामान उठाया हुआ है। तो बोला पता नहीं मेरा कंधा क्यों झुका हुआ है और मुझे कंधों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है। सडनली राहुल जब आईने में के पास गया तो उसको महसूस हुआ कि उसके कंधे पे कोई बैठा हुआ है। महसूस हुआ, फिर वो सडनली नीचे गिर गया, नीचे गिरा। फिर क्या हुआ फ्रेंड्स कि बहुत थका हुआ था, बोले अब इस, अब मेरी वाइफ को बुलाना पड़ेगा। फिर छोटी साली को उसने फ़ोन किया क्योंकि बीस से पच्चीस दिन पच्चीस दिन हो चुके थे उसकी वाइफ को गए हुए। छोटी साली को फ़ोन किया, छोटी साली ने बोला नहीं दीदी तो यहाँ नहीं आई है, बिल्कुल नहीं आई है, इनफैक्ट मुझे एक महीने हो गए दीदी से बात किए हुए। अब तो राहुल को कुछ ठिकाना ना रहा, राहुल को होश बिल्कुल भी नहीं रहा। तो अब वो करे तो क्या करे। सडनली वो आईने के पास गया, अपने आप को तो वो पिछले पच्चीस दिन से ठीक से देखा भी नहीं था, मगर आईने के पास जाके वो अपने आप को देख रहा है तो देखा कि उसके कंधे पे वाकई में कोई लड़की बैठी हुई है जिसका शकल उसकी वाइफ से मिल रहा था। अब तो राहुल बिल्कुल नीचे गिर गया, गिर भी नहीं पा रहा था क्योंकि बोझ बहुत ज़्यादा सर पे थी। उसके बाद राहुल को दिखाई दिया कि उसकी वाइफ का चेहरा जो है ना बिल्कुल भी मतलब डरावना, एकदम भयंकर चेहरा, हंस रहा है। अब उसके होश बिल्कुल वो हो गया, वो नीचे गिर पड़ा।
अब नीचे गिरने के साथ ही वो चिल्लाने लगा ज़ोर ज़ोर से और उनके जो फ्रेंड्स आए थे खाना लेकर, क्योंकि साली से बात करने के बाद उनके फ्रेंड्स शाम को जाने वाले थे, बच्चे के साथ खेल रहे थे। अब वो इस तरह से ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना देख के बोले, क्या हुआ क्या हुआ? मेरी वाइफ कहाँ है, मेरी वाइफ कहाँ है? चिल्लाने लगा। फिर उसके दोस्तों ने बोला, एक बार एक काम करते हैं, हम घर को देखते हैं, घर का लिविंग रूम, स्टोर रूम सभी को चेक किया जाता है, चलो। तो सभी दोस्त ने मिलकर घर के लिविंग रूम, स्टोर रूम सारे जगह जाके चेक करने लगे। फ्रेंड्स, जब वो लिविंग रूम तो चेक मतलब अंदर तक गए, स्टोर रूम काफ़ी दिनों से बंद पड़ा हुआ था। स्टोर रूम जब राहुल ने खोला, उसके होश का ठिकाना न रहा, उसके दोस्त लोग तो बेहोश होने लगे, गिरने लगे। बच्चे को लेकर दोस्त की वाइफ नीचे ही थी क्योंकि ऊपर नहीं आई थी। लिविंग ये सॉरी स्टोर रूम में जो देखा ना, एक तो बदबू आ रही थी बहुत ज़्यादा और ऊपर से उसकी वाइफ का वो भी सर कटा हुआ, लाश पड़ा हुआ था। अब उसका राहुल का ठिकाना न रहा और वो कैसे कट गया, वो जल्दीबाजी में गई, शायद वहाँ पे कुछ संदूक या कुछ रखा था, उसी पे वो गिर पड़ी। हमारे कंधे पे है, मैं एक योगी बाबा को जानता हूँ, वहाँ ले चलो। अब तो ये रोए जा रहा है, उसके आत्मा को, उसके शरीर को वहीं छोड़ दिया और बच्चा को भी पता चल गया था कि उसकी माँ का डेथ हो चुका है। अभी इसके राहुल का ठिकाना नहीं रहा, वो बेहोश पूरा हो चुका था। उसके होश ने, उसके दोस्तों ने उसको संभाला। उसके बाद फ्रेंड्स क्या हुआ ना कि राहुल बिल्कुल ज़्यादा होश खो चुका था। उसके बाद एक तांत्रिक बाबा है, उसकी माँ को भी पता चला, माँ उनके सासू ससुर सब आ गए थे घर पे। एक तांत्रिक बाबा है, उसको लेकर वो लोग आए थे और वही बोले कि इनको पूरा सुहागन मरी है तो उसको पूरा दाह संस्कार कर दे और बहुत सारा सामान वगैरह देकर उनको दाह संस्कार अंतिम इच्छा जो भी था पूरा करे। तो फ्रेंड्स इस तरह से राहुल का उसके माँ और उनके मतलब उनके सास ससुर माँ सब तो रोए जा रहे थे, हालत बहुत ही ख़राब थी कि ऐसा हो गया, घटना घट गया। तो राहुल ने जैसा तांत्रिक बाबा ने किया ना वैसे ही किया। उसकी आत्मा, क्योंकि वो पत्नी बहुत प्यार करती थी अपने पति को, और सडनली बेचारी चली गई ऐसे अचानक में, उसको भी नहीं पता था कि वो मर जाएगी और इसीलिए वो राहुल में चिपकी रहती थी। जब से उसकी आत्मा उड़ी है तब से वो राहुल के बदन में ही चिपकी हुई थी। उसके बाद फ्रेंड्स वो योगी बाबा ने, जैसा तांत्रिक बाबा ने राहुल को बोला उसकी आत्मा को शांति के लिए, और उसको राहुल को पूरा बांध दिया गया और उसको क्या है ना कि उसकी पत्नी का जो शरीर था उसको लेके उसको दाह संस्कार जैसे हिंदू सनातन में होता है उस तरह से उसको किया गया और पूरा सुहागन लिबाज में उसको दाह संस्कार किया गया। राहुल पूरा सिंदूर दे के फिर बहुत सारा गिफ्ट वगैरह ये सब दे, मतलब जो सामान वगैरह होती है। तो इसके बाद उसके, उसको शांति मिला और जब आत्मा का वो कर रहा था पूजा पाठ, तब राहुल को मन हल्का हल्का लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसके कंधा हल्का होते जा रहे, हल्का होते जा रहे।
धीरे धीरे राहुल का कंधा बिल्कुल भी हल्का हो गया और फिर तांत्रिक बाबा ने बोला कि आपकी वाइफ अब आपको छोड़ चुकी है और उसका आत्मा अब ऊपर जा चुका है। तो इस तरह से राहुल को मन को शांति तो मिला, मगर उसकी हालत बिल्कुल ख़राब थी। बच्चे का भी हालत ख़राब था क्योंकि माँ को खो चुका था और पूरे फैमिली की हालत ख़राब थी और उसका आत्मा को तो शांति मिल गया, उसकी वाइफ तो चली गई राहुल को छोड़कर, आत्मा मिला। मगर इससे यही सीख मिलती है कि हम लोग लड़ाई झगड़ा करें, मगर कभी भी हम लोग गुस्सा में कुछ अपना आपा ना खो दे। और बस यही छोटी सी story शेयर की हूँ। अच्छा लगे तो लाइक शेयर। तो ये story फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video. मिलती हूँ एक नई story के साथ और अपने और अपने परिवार का रक्षा करें और हमेशा हम लोग को सोच समझ के ही कोई काम करना चाहिए। कभी भी झगड़ा हो तो सॉरी हमेशा बोल देना चाहिए और मिल के प्यार से रहना चाहिए। Thank you thank you.